मार्वल वैसे कोई भी कमी नी छोड़ने वाला है एंटर्टेन्मेंट के मामले में जो इसके फैन्स है उनको एंटर्टेन्मेंट वो अच्छे से प्रवाइड कराना चाहता है तब ही तो देखो एक के बाद एक मुवी सीरी जो है यह लगातार रिलीज किया रहे है तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे एटर्नल मुवी टीजर के बारे में और यह मुवी इसी साल न्वंबर में रिलीज होने वाले है और यह वह देखो आर छायना के आंदर फास्ट फ्यूरियस नाहीं जब रिलीज हो चुकि है वो इसको देख रहे हैं और चायना का वाईरस हमा प्रणिशन और नॉर्मल होने में कितना टाइम लगे वो तो आने वाले टाइम पर ही छोड़ देते हैं अभी उसके पर खोई भी टिपणी नहीं करें तो जादा अच्छा है तो अब इस मुवी की कहानी के बारे बात कर लेते हैं देखो Eternal के अंदर जो कहानी है जितना मैंने इसके बारे में सर्च किया हैं कि धरती के उपर सिक्रेटली यानि रहसे में रूप से कुछ लोग रह रहे होते हैं और अब उन्होंने जो है मानव जाती को बहुत कुछ सिखाया है उनको जीना सिखाया उनको रहना सिखाया उनका विकास क किया और अब फिर से एक साथ आये हैं क्योंकि मानव जाती के उपर जो है वो खत्रा आ चुका है अब खत्रा के जब यह मूवी आएगी तभी पता चलेगा वैसे अटरनल के नाम से कोमिक्स भी आती है अगर आपने वो पढ़ी होगी तो आपको उसमें एटरनल के अंदर ज जहना जीना सब कुछ दिका रही होते हैं तो ऐसा इसमें दिखाया गया है मुझे काफी जादा उमीड है तो जो मूवी आएगी तभी पता चल जाएगा और एक बात जो मुझे काफी ज़्यादा पसंद आई इस मूवी के अंदर की भाई मूवी के मतलब इस टीजर के करूं तो इसकी presentation मुझे बहुत जादा पसंद आई इसके अंदर थोड़ी बहुत हमें जलक देखने को मिल जाती है बतलब बढ़िया बढ़िया जलक देखने को मिल जाती है जो अच्छा लगता है आँखों को सुकून देता है और वैसे टीजर के लास्ट में एक बात तो हमे के बात के टाइम की हो रही है और अब देखने वाली बात यह कि अब इस मुवी को कैसे रिलेट किया जाएगा अवेंजर के साथ या फिर उनकी भी कोई हमें जलक देखने को मिलती है या नहीं मिलती है तो वह तो जो मुवी आईगी उसके ओपर चोड़ देते हैं और इसके अब लोगों ने टीजर देखा आप लोगों ने इसकी कहानी के बारे में कुछ भी पता है तो प्लीज अपने कहानी मतलब जो इसकी कहानी वो मेरे साथ जुरूर शेर करना तो बस आज के लिए इतना है रखते हैं इस वीडियो में टैक्स वर वोचिंग दिस वीडियो मिलत